हेलो बच्चो वेलकम टू प्रेप जीत आज बच्चो सेंटर आप मास की हमारी जो है कौन सी क्लास है आठ हुए नौ भी सेंटर आप मास बच्चो हमने बहुत अच्छी स्पीड में खतम किया है तो हमारा डिसकेशन फिर बचेगा बहुत सारे डिसकेशन बचा हुए डिसकेशन तो मतलो बहुत ही कम हुआ है भी तक न तो कल बच्चो आज मैं पढ़ाऊंगा तो मैं कॉलिजन और कल डिसकेशन होग तो अगली कम से कम दो से तीन क्लास दो क्लास कम से कम बच्चो डिसकेशन ही होने वाला है हमारा ना और इसी में हमारा डिसकेशन बच्चो निप्टा देना है ऐसा नहीं कि हमारा डिसकेशन हुआ ही नहीं है मतलब मैंने दिसकेशन भी काफी करा दिया था अगर आपको आएगा क्या एक्ससाइबन कहां तक डिसकस करवा दीती मैंने है जी कहां तक करवा दिसक्रशन किसी को पता है कुछ हमारे डिसक्रशन कहां तक हुए प्रिंस विन्य अके सब्सक्रशन करते बच्छो मैंने कल तुम रोगों कोफिषइंट अब रेस्टिटूशन पड़ाया था ठीक है इसे जो होता है कोफिजेंट और रेस्टिटूशन के बारे में सारी बाते में ने तुम्हें बता दी थी अब हम बात करने वाले टाइपस अफ कोलीजन बेस्ट ऑन एनर्जी लॉस तो टाइपस ऑफ कोलीजन बेस्ट ऑन एनर्जी लॉस सो एनर्जी लॉस के वेसिस पर अच्छे 20 वेश्चन तक ओ चुका है ठीक है अब उसको प्रायोटी देंगे थोड़ा न डिसकृशन को तो बच्छो एनर्जी लॉस के वेसिस पर भी कोलीजन की कुछ टाइप होते है प परफेक्टली इनलास्टिक कोलीजन सो पहला डाइप होता है बच्छो एलास्टिक कोलीजन दूसरा डाइप होता है इन एलास्टिक कोलीजन और तीसरा डाइप होता है परफेक्टली इन एलास्टिक, ठीक है, पर्फेक्टली इनलास्टिक कोलिजिन, ठीक है, एलास्टिक कोलिजिन क्या होता है, इन इस एलास्टिक कोलिजिन, कम्प्लीट रिफॉर्मेशन अफ कोलाइडिंग, बोडीज टेक्स प्लेस, मतलब बोडी पूरा शेप रिगेन कर लेती है, फुली, फुली रिगेन हो जाती है, डिफॉर्मेशन मतलब बच्चता ही नहीं है, ठीक है, कम्प्लीटली रिफॉर्मेशन हो जाता है बच्चों न, कम्प्लीट रिफॉर्मेशन अफ दा कोलाइडिंग बोडीज टेक्स प्लेस, काइनेटिक एनरजी, बीफोर, काइनेटिक एनरजी, आफ्टर कोलीजन, अब आप भी बोलोगे, तो मतलब बीच में क्या होता है, बीच में काइनेटिक एनरजी का लॉस होता है, काइनेटिक एनरजी का कनबर्जन होता है, बच्चों, deformation potential energy में, लेकिन बात हमें क्या सारी potential energy क्या, جو deformation potential energy हो kia हो जाती वच्छो? Regain हो जाती है ठीक है? यह वाली बात तम लोगो समझे भाई कशारी को regain कर लेता है, तो regain हो जाती वच्छो ना सारी की सारी, ठीक है na complete deformation होने के बात complete reformation हो जाता जोजन चाहती है एक बाद में सारी काइनिटीक अरजी रिगें हो जाती है ऐसे को बुलते है बच्चो हम जो है Elastic Collision Elastic Collision के लिए cabbage value बच्छो 1 के बराबर होती है यह जो coefficient of restitution है न यह 1 के बराबर होता है ठीक है restitution, coefficient of restitution बच्छो 1 के बराबर होता है मतलब velocity of separation, जो होती है न velocity of approach के बराबर होती है separation velocity के बराबर होती है यह धरती बचाइक बारे में बात बच्चो बच्चतिक कोलीजनен दें बात क्वाथें इसमें क्वाथें पार्शियल रिफमेशन टेक सका लेका है लेकिन अन्लिपार्शियल reformation takes place यहाँ पर बच्छो पार्शिल reformation होता है some kinetic energy is lost in deformation यहाँ पर बच्छो कुछ deformation बच जाता है मतलब ना coolie shape रहे गें नहीं होती कुछ kinetic energy loss हो जाती है तो kinetic energy initial is greater than kinetic energy after, after collision kinetic energy बच्चो क्या होती है, कम हो जाती है, ठीक है, बाद में पूरी energy regain नहीं हो पाती, यहाँ पर बच्चो E की value less than 1 होती है, greater than 0 होती है, velocity of separation is less than velocity of approach, approach velocity से, बच्चो separation velocity कम रहती है, ठीक है, this is the inelastic collision की condition, perfectly inelastic collision क्या होती है, बच्चो, a reformation does not take place at all, reformation does not take place at all, ठीक है, reformation बिलकुल ही नहीं होता, बच्चो न, velocity of separation जो होती है न, बच्चो यहाँ पर, वो 0 होती है, मतलब separation आता ही नहीं है, maximum loss of kinetic energy takes place, loss of kinetic energy takes place, तो क्या सारी kinetic energy खतम हो जाती है, इसमें, depend करता है कि momentum क्या है, ठीक है, तो इसमें सबसे जादा energy का loss होता है, कौन से बाले में, perfectly in elastic में, जैसे बच्चो, आपने देखा, बीच में super elastic ball आने लगी थी, मतलब अगर आप उनको इस height से गिराओगे, तो ऐसा तो आईडियली तो कोई भी ऐसी चीज नहीं बन पाई, कि मतलब आप इस height से गिराओ, इस height तक बापस आ जाए, ठीक है, जिसके लिए E की value 1 हो, लेकिन हम E की value बच्चो काफियत तक 1 लेके चल सकते हैं, ठीक है, तो मोती चूर के लड्डू को पकड़ना और ऐसे करके गिरा देना, गिराने के बाद वाद वेट करना, वो rebound करके आएगा, ठीक है, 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 इसे में बच्चो E की value 0 के बराबर होती है, E की value कितनी होती है बच्चो, 0 के बराबर, तो ये तीनों टाइप ओफ कोलीजन समझ में आगे, कल मैंने तुम्हें head-on and oblique collision तो पढ़ा ही दिया था, head-on and oblique collision बच्चो मैंने तुम्हें पढ़ा दिया था, अब सुनो, collision में, जो है, energy, kinetic energy conserve रहेगे नहीं रहेगे, वो इस बात पर depend करेगा, ठीक है, kinetic energy का क्या होगा, वो तुमारे पीछे लेखा होगा है, ठीक है, linear momentum का क्या होगा, बच्चो, अगर collision के दौरान, अगर collision के दौरान, non-impulsive forces लग रहे हैं, ठीक है, या impulsive force नहीं है कोई भी, तो linear momentum बच्चो, conserve रहेगा, ठीक है, linear momentum conserve रहेगा, तो यहाँ पर एक point करके लेखे लेंगे बच्चो ना, तो kinetic energy के बात तो होगे, अभी एक important point है, थोड़ा सा linear momentum conservation during the collision, यहाँ पर थोड़ी सी special condition आ जाती है, ठीक है, linear momentum conservation, conservation, ठीक है, देखो भाई, duration of collision जो होती है, वो बहुत small होती है, duration of collision, is very small, ठीक है, duration of collision मच्चा बहुत छोटी होती है, if impulsive forces on both the colliding bodies और वो भी काउन से, external impulsive forces, both the colliding bodies are zero, then linear momentum during the collision, during the collision, is conserved, आप बोलोगे, sir, only impulsive force हो, अगर non-impulsive force हो, तब भी हम linear momentum conserve कर सकते हैं क्या, मैं काऊंगा, yes, collision के just बाद हो, collision के just पहले, आप linear momentum conserve कर सकते हो, अगर non-impulsive forces लगे हुए हैं, तो जैसे gravity, spring force, तब भी आप linear momentum को conserve कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना, just पहले, just बाद में, क्योंकि non-impulsive force जो होते हैं, duration of collision बहुत कम होती है, अच्छा, non-impulsive force को ज़्यादा time चाहिए, कुछ momentum में change लाने के लिए, तो जो non-impulsive force होगा न बच्चो, वो बहुत छोटे duration में, momentum में जो change लाएगा न, वो almost negligible होगा, ठीक है, तो हम जोए linear momentum को, conserve कर सकते हैं, अगर non-impulsive forces लगे रहे हैं, तो impulsive लगेंगे न, impulsive तो क्या करेगा, उस छोटे से duration में ही, अच्छा कासा momentum transfer कर देगा, फिर linear momentum conserve नहीं करना है, ठीक है, अच्छा, क्या ideally linear momentum conserve है, non-impulsive forces की presence में, no, but the change in linear momentum is, so small that we can write the equation of linear momentum conservation, just before and just after, even in presence of, non-impulsive external forces, ये वाद सम्वाजी माई ये नहीं आई, ये वाली वाद सम्वाजी माई गिरे, ठीक है, ये इंपोर्टेंट अबच्छो न, वी कैन, राइट, बच्छो न, जाइट ये रणे एंपोर्टेंट, बच्छो न, एक्स्टर्नल नॉन इंपल्सिव फोर्सेज ठीक है? बाई लिखे लो इन दामर लाइन को ना आपको सुर्म करेंगे हैं हम दो यह हम लिख सकते हैं क्योंकि इसमें जो चेंज आएगा ना बच्चो नॉन इंपल्सिव फोर्स की वैसे लीनियर मोमेंटम है बहुत नेकलिजिबल होगा that's why we can write the linear मोमेंटम before is equal to linear मोमेंटम after the collision चलो एक question solve करते हैं अब तो क्या है? अब पहले head on collision के question करेंगे फिर oblique के भी करेंगे बच्चो ठीक है? तो question one यह किस के head on collision के? पहले पहले जया हो पहले बहुत तो के रहा हो करेंगे बहुते हैं कि इन पर लो इसका मास तुए हम के बराबर है स्कमास M के बरावर है यह आके इससे टकरा रहा है वी नॉड की स्पीड से काई की स्पीड से वी नॉड इसका इस्प्रिंग कॉंस्टेंट के बरावर है यह सर्फेस स्मूध है कोफिशेंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बच्च इनके बीच में एकी वैल्ली वन वाई टू के बरावत दे रखी है न के लेखी अचे झाली के बागणी सिर्ण नाउ नत पी हया एक गज की।क साखी च बाढ'T पपए ऑंद यfed झाल ऐस्टिट्यूशन पूरका एक ल् faces आफ बे दियाव sub-dimensional length find the maximum compression in spring find the maximum compression in the spring after the collision if e is equal to 1 by 3 तो इसमें वर्क पावर एनरजी भी ले आए हम बीच में टक्कर भी ले आए और आपके सर्दो ओसम है यार क्या नहीं लेकर आ सकते हम इन क्वेश्चन्स के बीच ओ बीच आप में बीचिफधी है यार आराजी लेकर बीच बीच है क्यों आराजी जासाष मिड़ दूबाष इह ऊद्यार एंवाषभ अजिप 1-गशचर आराजी लेकर भी लेक का दूभ झाल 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 करने में डिसकस करें इस वाले क्वेशन को इसको लेकर देना वी जाल झाल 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 यसको लेकर देना बच्चोए बच्चो AH अagस देनने लिएक वाले कर लगे अब क्या करोगे अच्छा यहाँ पर बेसक spring लगी हुई है तक्कर होगी न तो तक्कर के दोरान spring का जो force है न वो एकदम infinite तो हो नहीं सकता बहुत बड़ा तो हो नहीं सकता spring बच्चो non-impulsive force है तो we can duration of collision बहुत कम है तो तक्कर से पहले और तक्कर के बाद हम क्या कर सकते बच्चो solve करने के लिए क्या क्या लगाना होता है बच्चो linear momentum conservation equation most of the time will help और एक equation लगानी होती है along the line of impact E की equation E मतलब coefficient of restitution which is E is equal to velocity of separation divided by velocity of approach यह दो equation most of the time help कर देती है अगर elastic collision दे रखा है तो kinetic energy भी conserve कर सकते हो आपना before and after तीसरी यह help मिलती है बाद बाकी बच्चो इन से दो equation से काम हो जाता है linear momentum conservation से M into V naught is equal to 2M into V1 plus का M into V2 ठीक है this is our first equation कहां से आई linear momentum conserve कर दिया before and after अब दूसरी equation कहां से आती बच्चो E की E मतलब 1 upon 3 is equal to velocity of separation यह क्या होता है बच्चो velocity of separation divided by velocity of approach एक बात बता हो टकर के बाद यह ज्यादा तर्ट जा रहा होगा यह पीछे वाला slow आरहा होगा तर्टकर के बाद दौनों separate हो गए तो ये ज्यादा तर्ट चल रहां रहा होगा तो separation velocity कि होगी इस minus का this के बराबर separation velocity V1 minus का V2 के बराबर और एप्रोच मेरोसिटी क्या थी? V0 के बराबन, ठीक है? तो हमारे पास equation आ जाएंगी बच्चों यहां से solve करने के बाद 2V1 प्लस का V2 is equal to V0 V1 minus का V2 is equal to V0 divided by 3 we add both of the equation 3V1 comes out to be 4V0 by 3 V1 की value बच्चों, 4V0 by 9 के बराबन मतलब इसकी मेरे पास speed आ गई अब यह बताओ बच्चों, टक्कर के बाद क्या होगा? अच्चा, V2 कितना आ रहा है? V2 2V1, V2 की value भी बता कर लेते हैं 2V1, V1 की value पूट कर दे हैं आप है 4V0 by 3 plus का V2 is equal to V0 अच्चा, एक काम, एक क्वेशन में बच्चों में एक थोड़ा चेंज कर रहा हूं अवे जाद हुआ भी ने कुछ बहुत लेंदी हो जाएगा question और मैं एक easy question रखना चाहता हूं तो यह हो जाएगा 3V अब अधर भागेगा और इसका भी कुछ होगा रुकेगा नहीं रुकेगा फिर दूसरी टक्कर का भी ध्यान रखना है ठीक है तो यह मेरे पास आगया अच्छा तो मैं पता है कि इसके पास जो V1 आया इसकी बेज़े से इसको compress करेगा spring को तो spring की जो potential energy होगी ना half के x max का square यह maximum तब होगी जब यह जाके रुक जाएगा मतलब इसकी सारी kinetic energy इसको जब मिल जाएगी तो half 2m into V1 का square तो यहां से बच्छो तुमारे पास x max की value आ जाएगी तो जो x max आएगा ना बच्छो रूट के अंदर 2m divided by k और V1 कितना है बच्छो यह दे रखा V0 by 2 V0 square divided by 4 x max जो आएगा यहां बच्छो आएगा यहां बच्छो आएगा यहां बच्छो आएगा यहां जाएगा समझ मैं बच्छो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन एक्वेशन यहां पर बहुत अच्छे से लगती है नेक्स्ट क्वेश्चिन करें ओके डिफरेंट डिफरेंट टाप की क्वेश्चिन से थ्रू अब हम इनकोंसेप्ट्स को कवर करने की कोसिस करेंगे करेंगे तो क्वेश्चिन नमर्ट तू तो यह बच्छों टू एम मास की है और यह वाली एम मास की है और देव अथार मुविंग टोवाड्स एच अधर विद वेलोसिटी वी नॉड विद वेलोसिटी वी नॉड ठीक है यह यह कंडिशन दे रखी है इकी वैल्यू बच्छों वन वाई टू को वरावत दे रखी है ठीक है आपको पुछाए नोने इंपल्स आफ अच्छा तुम तो यह बता पहले मिनिममं काईनेंटिक एनरजी ड्यूरिंग पोलीजन कितनी होगी है मिनिम्म काइनेटिक एनेजी डियूरिंग कोलिजन कितनी होगी फाइनल वेलोसिटीव बोथ आफ्टर कोलिजन वेलोसिटीव बोथ आफ्टर कोलिजन इंपल्स आफ रिफॉर्मेशन इंपल्स आफ डिफॉर्मेशन क्या होगे ठीक है करो वह इस व्यूर्शन को सॉल्ब करो इंपल्स आफ डिफॉर्मेशन आप रहों को बताना है झाल्स आफ डिफॉर्मेशन झाल्स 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 हुआ का झाल्स हुआ झाल्स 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 झाल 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 तो जब maximum deformation आया होगा तो क्या रुख गए होंगे? क्या सारी kinetic energy lose हो जाएगी? तो बच्चों मुझे यहाँ पर यह देखना पड़ेगा कि रुखने का मतलब है कि system का momentum zero हो जाएगा अगर तुमने इनको रुखा हुआ माल लिया तो system का momentum zero हो जाएगा? क्या इस system का momentum zero है? क्या इस system पर कोई बाहर से force लग रहा है जो momentum को change कर रहा है? तो क्या यहाँ पर रुके हुए हो सकते है दोनों जब दोनों का deformation maximum होता है तो मैंने तुमने बताया था कि they both are moving with the same velocity if they are moving तो हमें यह बताए कि momentum zero नहीं है linear momentum इस process के दोरान पूरा हर एक step में क्या रहेगा conserve because यहाँ पर impulsive external force नहीं है तो linear momentum पूरा time क्या रहेगा बच्चो conserve रहेगा अब linear momentum conserve तो है लेकिन क्या problem आ रही है linear momentum बच्चो यहाँ पर conserve तो करना है हम है लेकिन at the time of maximum deformation they both will have the same velocity in which direction in this direction ठेक है तो यह maximum deformation का time है at max deformation ठेक है इनके दोनों की speed V के परावर होगी यह 2 M mass है यह M mass है इसी time पर kinetic energy बच्चो minimum होगी ठेक है ऐसा किस बनेगा पहले तो यह समझे लो अब kinetic energy हमे minimum kinetic energy पता करनी है कई भर हम से loss पूछ लिया जाता है maximum loss कितना होगा अब minimum kinetic energy कैसे पता करोगे बच्चो एक तो तुम momentum conservation लगाओगे linear momentum conservation यहां से यहां तक तो 2 M into V naught minus का M into V naught is equal to 3 M into V तो तो V की value हाजाएगी बच्चों हमारे पास V naught divided by 3 के बराबर ठीक है तो minimum kinetic energy कितनी हो जाएगी बच्चों इसी टाइम पहोगी minimum kinetic energy के minimum हो जाएगा half 3 M into V naught divided by 3 का square M V naught का square divided by 6 के बराबर यह होगी बच्चों minimum kinetic energy अच्चा initial kinetic energy कितनी थी half 2 M into V naught का square plus half M into V naught का square तो 3 M V naught का square divided by 2 के बराबर थी minimum कितनी रहेगी इतनी आप से पूछे maximum loss कितना होगा या maximum deformation potential energy कितनी आएगी अच्चा kinetic energy initial कितनी है initial half 2 M into V naught का square plus half M into V naught का square is equal to 3 M V naught का square divided by 2 के बराबर maximum loss of kinetic energy of kinetic energy maximum loss कितना होगा this minus का this 8 by 6 4 by 3 M V naught के square के बराबर यही maximum deformation potential energy होगी ठीक है? इसी को हम बोलेंगे maximum deformation potential energy अब क्या हुआ? यह तो हो गया यहां से यहां तक deformation अब इसके बाद यह regain करना चालू करेगा अच्छा E की value कर जीरो दे रखी होती ही न तो फर यह ऐसे ही चलते जाते तोनों चिपके हुग रहते और ऐसी चलते जाते लेगन यहां पर E की value कर दे रखी है 1 by 2 मतलब it is inelastic collision जिसमें कुछ regain होगी तो this is maximum deformation अब deformation मैंसे reformation चालू होगा मतलब deformation घटेगा कुछ kinetic energy बापस मिलने लगेगी और बाद में क्या होगा बच्चो कि they both will be moving with some velocities तो मैंने कहा कि टक्कर के बाद मानलो यह दोनों के दोनों ऐसे जा रहे है कितनी velocities से यह जा रहे है सरो मानलो v1 से और यह जा रहे है v2 से ठीक है तो जो 2m वाला था वो v2 से जा रहे है यह मानलो v1 से जा रहे है वाला ना अब यह टक्कर के बाद ऐसे जा रहे हैं तो सेकंड वाला पार्ट आप सॉल्व कर रहे हैं ठीक है सेकंड वाला क्या है यह पहला वाला पार्ट था सेकंड वाला पार्ट क्या है velocity is after the collision कैसे बता करोगे हमारे पास दो variable है वी बन और वी टू एक तो बच्चों मैं यहां से यहां थक momentum conservation तो दूसरी equation किसकी लगाँगा E की तो momentum conservation 2M V0 minus M into V0 is equal to दोनों एकी direction में जा रहे हैं 2M V1 plus M into V1 तो V1 plus 2V2 is equal to V0 यह आजाएगे हमारे पास पहली equation दूसरी equation E की equal to 1 by 2 velocity of separation अब अगर इनके बीचे में separation आ रहा है तो यह जादा तेज जा रहा होगा इस पीछे वाला slow आ रहा होगा तो हम लिखेंगे V1 minus V2 divided by velocity of approach क्या है बोट are moving towards each other with V0 plus V0 तो यहां से बच्चों मेरे पास आजाएगा V1 minus V2 is equal to V0 ठीक है और ऊपर से आगे बच्चों V1 plus 2V2 is equal to V0 इस समय से उसको minus कर दो इस समय से उसको minus करोगे तो 3V2 0 के बराबर आजाएगा मतलब V2 हमारे पास 0 के बराबर आजाएगा और V1 हमारे पास V0 के बराबर आजाएगा तो टक्कर के बाद यह वाला रुख जाएगा और यह सारे के सारा velocity लेके जा रहा होगा इनकी जो velocities हैंगी न वो हम लोगों ने पता कर ली अब बात आती है बच्चो impulse of reformation and impulse of deformation यहां से लेके यहां तक की जो process है यह deformation है अब एक body को पकड़ लो कौन सी वाली को इसको पकड़ लेते है इसके पास initial momentum इदर तो finally इसके पास momentum इदर आ गया है impulse of deformation जो आएगी न इस body पर वो आएगी हमारे पास इसकी velocity यहां पर कितनी वी नौड वाई 3 m into v नौड वाई 3 यह final momentum है initial momentum इसका इतना था तो यह आएगी minus 4 y 3 m v नौड के बराबर यह होगा impulse of deformation अब आप बोलोगे sir impulse of reformation कैसे पता करेंगे आपको यह पता होना चाहिए कि impulse of reformation divided by impulse of deformation जो होता है न वो e के बराबर होता है which is equal to 1y2 impulse of reformation जो होगी impulse of deformation का आदा हाएगी and we get all the answers थेक है we get all the answers यह नया आवो gorन स्ग्त्याता है टहों है यह वहाड़ा, यह हम पता है वह रूसरा刀 यह हम आतो झाल झाल निकले वही आप लोगों नहीं वाला ओके यह थी बच्चो ऐसी बॉडी जिनका टक्कर हो रहा था दूसरी फाइनाइट मास्की बॉडी के साथ अब आते है वच्चो हैवी कोलीजन विद हैवी बॉडी और फिक्स सर्फेस कोलीजन विद हैवी बॉडी और फिक्स्ड शर्फेस ठीक है ग्स्ट तक्कर बच्चो हेवी बॉडी या फिक्स सर्फेस के साथ अगर टक्कर हो रही है तो ठीक है पॉलीजन विद हेवी बॉडी और फिक्स्ड सर्फेस अगर कोई बहुत heavy body है न बच्छो तो टक्कर के दोरां जो momentum लगेगा न उसो heavy body पर या दीवार से टक्कर हो रही है या एक बहुत ज़यदा mass की body है तो उस पर momentum transfer होगा कुछ जब लोगा है तो उसकी velocity में change कितना हैगा M delta V equal to P M से डिवैड करो कि M इतना ज्यादा होगा कि डेल्टा वी जो होगा ना बच्छो वो नेगलीजिवाल आ जाएगा तो अगर मैं जैसे दिखा हूँ यहाँ पर इसको मैंने कहा कि बहुत हैवी बॉड़ी है ठीक है उससे कोई छोटी सी बॉड़ी आके टकराई चुनुक्सी यहाँ कैसा टकराई मालोगी नोड़ स्पीड से यह हैबी है यह इस पर क्या करेंगी मोमेंटम ट्रांसफर करेंगी है मोमेंटम इस पर भी ट्रांसफर होगा P कुछ finite होगा अब इसका M heavy body V final minus M heavy body V initial यह P के बरावर होगा V final minus V initial जो आएगा P divided by M of heavy body which is tending to zero v final is almost equal to v initial मतलब there is a change in the velocity of this body as well but that change is very very small और अगर वो चेंज बहुत स्मॉल है हमें क्या करना है नेगलेक्ट चेंज इन वेलोसिटी आफ हैबी बॉड़ी दू नॉट राइट दा इक्वेशन आफ लीनियर मोमेंटम कंसर्वेशन क्योंकि तुमने इसमें जो चेंज आया ना मोमेंटम की वज़े से उस चेंज को तुमने नेगलेक्ट कर दिया अगर तो मोमेंट अगर इसकी वेलोसिटी फाइनल निशियल सेम मानकेगा तो मोमेंटम गंजर्वेशन एक्वेशन लगाऊगे ठीक है क्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम ऐसा नहीं करेंगे तो दो नॉत राइट लीनियर मोमेंटम कंसर्वेशन एक्वेशन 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 एक्वे यूज इक्वेशन ऑफ ए वेलोसिटी ऑफ सेप्रेशन डिवेट भी वेलोसिटी ऑफ अपरोच मुस्ट ऑफ दी टैम बच्चो इससे आपका क्वेशन खतम हो जाएगा एक्जामपल के तौर पर बच्चो अगर अर्थ के सर्फिस से ग्राउंड से कोई भी बॉड़ी आके टकर आ रही है वी नौड स्पीड से ममास की बॉड़ी आके टकर आई होगी तो बच्चो तकर के बाद इसबॉडी की जो स्पीड होगी बैसे इसी डैरेक्शन में जाएगी इसी लाइन में लेकर में इसे लाइन में बना तका जै घॉच्प साँचिक तो इसकी जो रिवाउंड स्पीड होगी न वच्षो, E times V naught के ब्राबर होगी, अजयए द्यान रखना है, ये surface rest पै VERY, only in that case, क्योंकि velocity of approach क्या है इसकी V naught, तो velocity of separation क्या होगी? E times velocity of approach के बेराबर, अरे velocity of separation जो होती है वो E times velocity of approach होती है, approach velocity V naught है तो separation velocity है, यह तो चल नहीं रहा, मतलब यह ही जा रहा होगा, कितनी वनॉसरी से जा रहा होगा, E times Vnod की rate से, जब भी ground से कोई body आके टकराएगी न, तो वो E times speed से rebound करेगी, ठीक है, जमीन से टकराएगी न, बच्चो, E times की speed से वो rebound करेगी, E times की speed से वो rebound करेगी, टीक है, चलाएगी वो खर देटा लगज़ करेज़ थार रहा होगा, चाले करेगी बच्चोंस हो लो बच्छों करते समया, झाल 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 झाल